Hello dear students, welcome back to our channel GYAN LAB once again. बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आने पर मैंने डिसाइड किया कि चलो फ्रेश वीडियो बनाते हैं deleted questions की। ये जो वीडियो है ये 2021-22 के बैच के बच्चों के लिए बनाई जा रही है। महाराष्ट्र बोर्ड के बच्चे जो 2022 में बोर्ड्स एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए बायोलॉजी के कौन से चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन डिलीट हुआ है, कौन सा क्वेश्चन नहीं करना है, इसकी वीडियो पहले भी अवेलेबल थी, लेकिन आप लोगों ने बोला कि मैम फ्रेश वीडियो बनाइए, इसीलिए मैंने कोशिश की है कि आपको मैं फ्रेश वीडियो बनाकर वापस एक बार बता सकूं कि कौन से क्वेश्चंस आपको स्किप करने हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे फर्स्ट चैप्टर के साथ। सबसे फर्स्ट चैप्टर के बारे में बताने से पहले एक बार आपको फिर से मैं याद दिला देती हूँ कि हमने NCERT का सिलेबस बायो का पढ़ाना स्टार्ट कर दिया है। इसके लिए हमने एक न्यू चैनल बनाया है। जो न्यू चैनल हमने बनाई है उस न्यू चैनल का नाम है GYAN LAB NCERT। इस चैनल पर हम आपका बायो का सिर्फ NCERT का सिलेबस ही कवर करेंगे। 2022 में जो बच्चे बोर्ड्स देने वाले हैं NCERT यानी CBSE के बच्चे, उनके लिए मैक्सिमम कंटेंट हम बायो का अवेलेबल करेंगे। और साथ ही साथ जो बच्चे 2021 में नीट देने वाले यानी अभी सितंबर में नीट देने वाले हैं, उन बच्चों के लिए हम डेली बेसिस पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ले रहे हैं। मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो होते हैं, जो MCQ question होते हैं, उसका हम रोज लाइव सेशन कंडक्ट करते हैं। तो अगर आपने अब तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, ये न्यू चैनल है GYAN LAB NCERT, जहां पर हम सिर्फ नीट का सिलेबस करवाते हैं। तो अगर आपने अब तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दी हुई है न्यू चैनल की, उस लिंक पे जाओ और सब्सक्राइब करो, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ, लेकिन उसके पहले एक छोटा सा और important announcement. Alright dear students, so many of you are already aware कि मैंने और अजय सर ने अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर भी लेक्चर्स लेना स्टार्ट कर दिया है। अनअकैडमी ने स्पेशली महाराष्ट्र बोर्ड के क्लास 11th और 12th students के लिए एक नया चैनल लॉन्च किया है और उस चैनल का नाम है जूनियर college mh board. इस चैनल की जो लिंक है वो आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, या अगर आप सर्च करेंगे तो भी आपको ये चैनल मिल जाएगी। ये चैनल स्पेसिफिकली क्लास 11th और क्लास 12th के स्टूडेंट्स के लिए बनाया गया है। आपको आपके क्लास 11th और 12th का सारा content physics, chemistry, maths, bio with English इस चैनल पर मिल जाएगा। अनअकैडमी के यूट्यूब चैनल के साथ साथ अनअकैडमी ऐप पर हमारे फ्री स्पेशल क्लासेस के लेक्चर्स होते हैं। तो वो फ्री क्लासेस के लेक्चर्स अगर आप अटेंड करना चाहते हैं, स्पेशल क्लासेस के लेक्चर्स, तो आपको बस ऐप इंस्टॉल करना है, हमारा कोड डालना है ANJ10 या फिर AJMH10।
ये कोड डालकर आप सारे फ्री क्लासेस अटेंड कर सकते हैं और साथ ही साथ अगर आपको लेक्चर्स अच्छे लगे तो आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन भी बाय कर सकते हैं। प्लस सब्सक्रिप्शन के सारे बेनिफिट्स जानने के लिए और उसके सारे पैकेजेस की इंफॉर्मेशन के लिए आप प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जूनियर college mh board को सब्सक्राइब कीजिए। आपको यहाँ पर सारी की सारी प्लस की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी और साथ ही साथ Unacademy का जूनियर college mh board का Telegram ग्रुप भी बनाया गया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो आप Telegram ग्रुप भी ज्वाइन करके रखें क्योंकि Unacademy पे हमारे जो भी लेक्चर्स होते हैं उसका सारा नोटिफिकेशन हम आपको Telegram ग्रुप पर भेजते रहेंगे। तो आइए जुड़िए Unacademy के साथ, आपका कंप्लीट सिलेबस और वो भी परफेक्ट तरीके से हम आपका कंप्लीट करवाएंगे, आपके साथ साथ हम आपके लिए मेहनत करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक के साथ। राइट, चलो स्टार्ट करते हैं। अब ये रहा आपका बायोलॉजी का first chapter, reproduction in lower and higher plants, यानी कि यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर प्लांट्स के बारे में आपको ये चैप्टर दिया गया है। अब इस चैप्टर का वेटेज अप्रोक्सीमेटली 6 to 8 marks है, without option 6 marks, with option 8 marks का इसका वेटेज है। और इसमें से सिर्फ एक ही टॉपिक डिलीटेड है, टॉपिक नंबर 1.1, यानी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला पार्ट डिलीटेड है। तो इस डिलीटेड टॉपिक में से कौन से क्वेश्चंस डिलीट हुए हैं, देखो ये आपका एक्सरसाइज वाला पार्ट है, एक ही टॉपिक डिलीटेड है, 1.1 वाला टॉपिक डिलीटेड है और इस टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके एक्सरसाइज में नहीं है। तो बेसिकली फर्स्ट चैप्टर का जो एक्सरसाइज है उसमें से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, आपको पूरी एक्सरसाइज करना है। आप पूरे के पूरे क्वेश्चंस देखो, कहीं पर भी आपको असेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन दिखाई नहीं देगा। तो फर्स्ट चैप्टर का पूरा एक्सरसाइज आपको सॉल्व करना है, there is no deletion. First chapter के एक्सरसाइज में से कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है, सब कुछ पढ़ना है। और अगर आप टेक्स्ट बुक के पीछे के एक्सरसाइज क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो 70 to 80% क्वेश्चंस आपको एक्सरसाइज के पीछे से ही आते हैं, 10-15% क्वेश्चन एक्सरसाइज के अपने चैप्टर के बीच में से आते हैं, जैसे diagrams वगैरह। तो फर्स्ट चैप्टर हो गया, कुछ भी डिलीटेड नहीं है, सब कुछ पढ़ना है, including this table, everything everything you have to study from exercise. Next chapter, next आता है अपना reproduction in lower and higher animals के बारे में। तो ये लोअर एंड हायर एनिमल्स वाला जो चैप्टर है इसका भी वेटेज 6 to 8 marks का है अप्रोक्सीमेटली। और इस चैप्टर में से सिर्फ 2.1 वाला टॉपिक डिलीट हुआ है, यानी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला पार्ट डिलीट हो गया है। तो चलिए देखते हैं कि इसके एक्सरसाइज में से क्या क्या डिलीटेड है। तो आपका जो सेकेंड चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, उसकी एक्सरसाइज में से एमसीक्यूज में से मैंने नहीं बताया, एमसीक्यूज सब पढ़ो क्योंकि कहीं ना कहीं एमसीक्यू यूज होता है। एमसीक्यूज का पार्ट मैं नहीं बताऊंगी, एमसीक्यूज आपको सब पढ़ना है।
Question number 2 answer in one sentence में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, सब कुछ पढ़ना है। Question number 3 fill in the blanks में से आपको सब कुछ पढ़ना है। Question number 4 short answer questions के 2 क्वेश्चन डिलीटेड है, क्वेश्चन 1 एंड क्वेश्चन 2, ये 2 क्वेश्चंस डिलीटेड हैं, सो स्किप this questions. ये क्वेश्चंस मत करना क्योंकि ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला पार्ट डिलीट हो गया है, सो आपको ये टॉपिक नहीं करना है और बाकी सारे क्वेश्चंस आपको पढ़ने हैं, बाकी कुछ भी डिलीटेड नहीं है। तो सिर्फ ये 2 क्वेश्चंस छोड़कर आपको ये पूरा चैप्टर पढ़ना है और आपको मिलेंगे 6 to 8 marks. Chapter के बीच में जितने भी diagrams दिए हैं सारे के सारे diagrams इंपॉर्टेंट है। मैंने ऑलरेडी पिछली साल एक वीडियो बनाया था इंपॉर्टेंट डायग्राम एंड क्वेश्चंस के ऊपर। किसके ऊपर वीडियो बनाया था? Important diagram and question series बनाई थी मैंने। तो वो चैनल आप प्लेलिस्ट में सर्च करो या आप सिर्फ टाइटल डालो इंपॉर्टेंट डायग्राम GYAN LAB या इंपॉर्टेंट questions GYAN LAB, आप ऐसा सर्च करोगे तो आपको वीडियो मिल जाएगी। अब मत बोलना मैम उसके लिए भी नया वीडियो बनाओ, ऑलरेडी बनाया हुआ है और बहुत डिटेल में बनाया हुआ है और सेम वीडियो फॉलो करना है आपको। इंपॉर्टेंट डायग्राम GYAN LAB या इंपॉर्टेंट questions GYAN LAB डालोगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो 6 to 8 marks का चैप्टर है, सिर्फ 2 क्वेश्चंस डिलीटेड है, बाकी पूरा एक्सरसाइज करना है। Next chapter inheritance and variation chapter. ये चैप्टर थोड़े कम मार्क्स के लिए है, अप्रोक्सीमेटली 4 मार्क्स का वेटेज है इस चैप्टर का। इस चैप्टर में से कुछ भी पार्ट डिलीट नहीं हुआ है। अब अगर चैप्टर में से कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है तो एक्सरसाइज में से भी कुछ भी डिलीट नहीं हुआ है। तो ये चैप्टर मार्क्स का वेटेज इसमें कम है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। नीट और सीईटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, तो इस चैप्टर को स्किप मत करना। ये पूरा चैप्टर बायोलॉजी का 90% सिलेबस हमारी चैनल पे ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, तो ये चैप्टर फटाफट से कंप्लीट कर लो। चैनल में प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी, सारी वीडियोस देखो और टेक्सचुअल आंसर्स को लर्न करना स्टार्ट करो। बायोलॉजी में सिर्फ रट्टा मारना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, कॉन्सेप्ट समझो और रीडिंग करो, कंटिन्यूअस रीडिंग होनी चाहिए तो ही आप बायो याद रख सकते हो। बड़े बड़े वर्ड्स, डिफिकल्ट diagrams रोज लिखकर प्रैक्टिस करो, 10-10 बार लिखकर प्रैक्टिस करो तो चीजें आसान हो जाएंगी। तो चैप्टर नंबर 3 में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, आपको सब कुछ पढ़ना है। ओके, फिर बारी आती है चैप्टर नंबर 4 की। चैप्टर नंबर 4 का भी वेटेज अप्रॉक्सीमेटली 4 to 5 marks का है और इसमें से भी कुछ भी डिलीटेड नहीं हुआ है। चैप्टर नंबर 4 में से भी कुछ भी डिलीटेड नहीं हुआ है, तो इस एक्सरसाइज में से भी कुछ डिलीटेड नहीं है, आपको पूरा एक्सरसाइज करना है। काफी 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 मेहनत करके मैंने ये चैप्टर कंप्लीट किया है। प्लेलिस्ट में जाइए, आपको मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का पूरा स्टार्ट टू एंड चैप्टर मिल जाएगा। डेली एक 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 वीडियो देखना स्टार्ट करो, आपके लिए टाइम बहुत कम बचा है। अगस्त ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है, खत्म होने वाला है। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, सिर्फ 6 महीने बचे हैं। मार्च में समझो कि एग्जाम हो जाएगा। तो इस चैप्टर में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, फटाफट पढ़ना स्टार्ट करो। एक्सरसाइज में से भी कुछ भी डिलीटेड नहीं है। फिर बारी आती है 5th chapter की, that is origin and evolution of life.
इस चैप्टर में से काफी कुछ डिलीट हुआ है और इस चैप्टर का वेटेज 4 to 5 marks का है। तो क्या क्या डिलीट हुआ है ये तो मैंने पहले ही बता दिया था आपको। तो क्वेश्चंस में क्या क्या डिलीट हुआ है वो ध्यान से देखो। एमसीक्यूज आपको सब पढ़ने हैं। वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में से आपके 2 डेफिनेशंस डिलीट हो गए हैं, ऑर्गेनिक एवोल्यूशन एंड स्पीसिएशन वाला। एकदम ध्यान से देखो, स्पेसिफिकली लिख के दिया है मैंने क्या क्या डिलीट हुआ है। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 डिलीटेड है, what is adaptive radiation. फिर उसके बाद क्वेश्चन 4, 5, 6 भी डिलीटेड है, क्वेश्चन नंबर 8 एंड 9 भी डिलीटेड है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 में से 5 क्वेश्चंस डिलीटेड है, सॉरी हाँ 5 क्वेश्चंस डिलीटेड है, सिर्फ एक क्वेश्चन करना है, क्वेश्चन 2। फिर क्वेश्चन नंबर 4 आपको पूरा करना है, मैच the following. इसमें से भी एक्चुअली थोड़ा पार्ट डिलीटेड है, mutation theory, germ plasm theory वाला, लेकिन कर लो, मैच the following पढ़ लो तो आपको अच्छा रहेगा, सेफ रहोगे। फिर आता है आपका long answer question. Long answer question में से भी सब कुछ डिलीटेड है, सिर्फ 3 क्वेश्चन करना है, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6। तो ये सारी चीजें आपको बिना भूले टेक्स्ट बुक में अभी के अभी मार्क करके लो, अभी के अभी पेंसिल से टेक्स्ट बुक में मार्क करके लो। जो क्वेश्चंस डिलीटेड है वो नहीं करना है, जो डिलीटेड नहीं है वो करना है, ठीक है। चलो, और ये चैप्टर भी अब हमने अपनी चैनल पे कंप्लीट कर दिया है, तो सब लोग सब लोग सब लोग ये चैप्टर देख के फटाफट खत्म करो। छोटू सा चैप्टर है, सिर्फ 2 टॉपिक्स ही करने हैं, modern synthetic theory and human evolution वाला पार्ट, सिर्फ यही 2 टॉपिक्स करने हैं। तो इतना तो देख के कंप्लीट कर ही सकते हैं 2 दिन में। नेक्स्ट आता है अपना 6th chapter, that is plant water and relation. इस चैप्टर में से भी सिर्फ 3 टॉपिक करना है, 6.1, 6.2, 6.3, यानी स्टार्टिंग का पार्ट पढ़ना है। और गुड न्यूज, ये चैप्टर भी हमारी चैनल पे कंप्लीट हो चुका है। तो इस चैप्टर में से क्या क्या डिलीटेड है? क्वेश्चन नंबर 2 में से सब कुछ डिलीटेड है, सिर्फ क्वेश्चन नंबर 6 करना है। क्वेश्चन नंबर 3 में से सब कुछ डिलीटेड है, सिर्फ क्वेश्चन नंबर 8 करना है। और क्वेश्चन नंबर 4 में से सब कुछ डिलीटेड है, आपको सिर्फ क्वेश्चन नंबर 1 करना है। यानी गिन के इस चैप्टर में से 3 ही क्वेश्चन करने हैं और 3 क्वेश्चन करके आपको 4 मार्क्स मिल जाएंगे। इस चैप्टर का वेटेज कितना है? 4 मार्क्स का वेटेज है। तो कोई भी आलसपना नहीं दिखाएगा। ये पूरा चैप्टर अपने चैनल पे अवेलेबल है, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। तो पूरा चैप्टर रीड करो, देखो, मतलब जितना टॉपिक इंपॉर्टेंट है 6.1, 6.2, 6.3, और डिलीटेड क्वेश्चंस को अवॉइड करो, नॉन डिलीटेड क्वेश्चंस पढ़ डालो और चैप्टर खत्म कर डालो, 4 मार्क्स कंफर्म हो जाएंगे। सीईटी में भी आपका नॉन डिलीटेड पार्ट में से ही क्वेश्चंस आएगा, so don't worry about it. फिर आता है अपना 7th chapter, that is plant growth and mineral nutrition. इस चैप्टर में से भी सिर्फ आपको प्लांट हार्मोन्स वाला पार्ट करना है, यानी कि 7.9 वाला जो टॉपिक है प्लांट ग्रोथ हार्मोन्स, सिर्फ वही टॉपिक आपको पढ़ना है। तो देखो एक्सरसाइज में से क्या क्या डिलीटेड है, एमसीक्यूज तो सब करने हैं आपको, मैं एमसीक्यू में आपको बिल्कुल हेल्प नहीं करूंगी। आपका जो वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है उसमें से सिर्फ सेकंड वाला क्वेश्चन आपको करना है और सेवेंथ वाला क्वेश्चन आपको करना है, बाकी सब कुछ डिलीटेड है।
ओके, और आपका जो क्वेश्चन नंबर 3 है, क्वेश्चन नंबर 3 में से सब कुछ डिलीटेड है, क्वेश्चन नंबर 4 में से सब कुछ डिलीटेड है। मतलब इस चैप्टर में से सिर्फ 2 वन सेंटेंसेस पढ़ने हैं और एमसीक्यूज पढ़ने हैं। सो आपके जेब में 4 मार्क्स अपने आप आ जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है और ये चैप्टर भी हमने अपनी चैनल पे कंप्लीट कर दिया है। ये चैप्टर का वीडियो आपको वन शॉट सीरीज में मिलेगा, तो इस चैप्टर का सेशन देखो, आपको सब समझ में आ जाएगा। फिर जाते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे, respiration and circulation. Very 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 important chapter. 7 to 9 marks इस चैप्टर का वेटेज है, 7 to 9 marks इस चैप्टर का वेटेज है। बीच बीच में से सिर्फ एक एक पैराग्राफ डिलीट किया है, लेकिन गुड न्यूज, ये चैप्टर मैंने पूरा कंप्लीट किया है। Full chapter is completed on our channel. Deleted वाला पार्ट भी मैंने कंप्लीटेड किया है ताकि आपको सब कुछ पढ़ने के लिए मिले। और इसके एक्सरसाइज में से देखो क्या डिलीटेड है। एमसीक्यूज आपको पूरे करने हैं। क्वेश्चन 2 में से कुछ डिलीटेड नहीं है, क्वेश्चन 3 में से कुछ डिलीटेड नहीं है, क्वेश्चन 4 में से सिर्फ एक क्वेश्चन डिलीटेड है, क्वेश्चन 5 में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, 6 में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है, 7 में से कुछ भी डिलीटेड नहीं है। मतलब सिर्फ एक क्वेश्चन डिलीटेड है जो आपको नहीं करना है, बाकी सब कुछ पढ़ना है इस चैप्टर में से। तो हमने बात की चैप्टर नंबर 1 से लेकर चैप्टर नंबर 8 तक की। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं सारे के सारे चैप्टर, सारे के सारे क्वेश्चंस पढ़ो, चैप्टर रीड करो, पूरा मटेरियल अवेलेबल है अपनी चैनल पे। और जैसे कि मैंने आपको बोला, इंपॉर्टेंट diagrams और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज ऑलरेडी मैंने अपनी चैनल पे अपलोड कर दिया है। आपको बस सर्च करना है इंपॉर्टेंट डायग्राम GYAN LAB और आपको वीडियो मिल जाएगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। और पार्ट 2 के लिए जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताओ कि आपको पार्ट 2 भी चाहिए, तो मैं पार्ट 2 भी फटाफट आपके लिए बनाकर अवेलेबल कर दूंगी। चलो मिलते हैं जल्दी, bye bye, take care, see you soon, all the best.